मैंने बहुत सारे लोगों को एक्सक्यूज देते हुए सुना है कि लक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, मतलब किस्मत के बिना आप कोई भी एग्जामिनेशन को नहीं निकाल सकते। लेकिन इस एग्जामिनेशन के बारे में बताने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ बहुत स्ट्रेट बोलना चाहती हूँ। गालिब ने कहा है, हाथों की लकीरों पे मत जाए गालिब, नसीब तो उनके भी होते हैं जिनके हाथ नहीं होते। इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप कितने शिद्दत से किसी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन को करते हैं। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर आप लोग अपना पूरा एक महीना मुझे दे सकते हो देन इस वीडियो को पूरा देखना। और अगर आपको लगता है कि ठीक है वीडियो देखने के बाद कोई दूसरा वीडियो देख लेंगे, फिर तीसरा वीडियो देख लेंगे, तो प्लीज़ वीडियो प्लीज़ मत देखो, इट्स कंप्लीटली ओके। ठीक है, चलो so let's get started. Start करते हैं कि सबसे पहले आपको करना क्या है, क्योंकि सब लोग आपको बताते हैं कि ये ये चीज़ करिए आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मैं आपको वीडियो के साथ में ही बताना चाहती हूँ कि ये ये चीज़ को करो, पॉज कर करके करो वीडियो को। ओके, तो सबसे पहले पॉज करके आप लेकर के आ जाओ एक ब्लैंक शीट, ठीक है, जो कि सफ़ेद कलर की होगी, उसके साथ में एक पेन ले आओ और सबसे पहले वन से लेकर थर्टी तक लिख लो। What is this? This is known as calendar. Okay, आप अपना खुद का कैलेंडर बना रहे हैं वन से लेकर थर्टी डेज का, और इसके ऊपर में लिख लीजिए thirty days challenge of UPPGT2021। Okay, और डेली जो आपको टारगेट्स मैं दूंगी, ओके, आपको उसको कंप्लीट करके ये जो पेज है उसको ऐसे टिक करना है, वन टिक हो गया, ठीक है, कुछ इस तरीके से राइट कर देना। दूसरे दिन में पहुंच जाओगे तो यस, दूसरा पड़ाव आपने क्लियर कर लिया। ऐसा करते करते आपको तीस के तीस दिन राइट मार्क मारना है पूरा कंप्लीट करने के बाद। ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं कि यूपी पीजीटी में एग्जैक्टली हमें पढ़ना क्या होता है। तो देखो, सबसे पहले पीजीटी का एग्जामिनेशन है, सीधी Just want to take a moment of yours. अगर अभी तक आपने अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया then you can use the referral code sakshi dot patel one eight one ताकि आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल सके। वहां पर अमेजिंग कोर्स है related to sociology for UGC NTA NET. बाकी मैं डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स में आ चुकी हूँ, जैसे कि इंस्टाग्राम हो गया, लिंक्डइन हो गया, टेलीग्राम हो गया, यूट्यूब एज वेल एज फेसबुक। तो ये कुछ आईडीज है, यहाँ पर जाकर के आप फॉलो कर सकते हैं मुझे। आप मेरा ऐप डाउनलोड कर सकते हो फ्रॉम प्ले स्टोर, वहां पर आपको live chat, discussion, free study material, course material, यहां तक कि पीवाईक्यूज वगैरह और अमेजिंग कोर्सेज मिलेंगे देखने के लिए। Thank you so much. बात है 125 एमसीक्यूज आपको दिए जाएंगे, ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस इसमें रहते हैं। सिलेबस आपका लगभग 11 टू एमए अगर देखा जाए तो Sociology ग्यारहवीं से लेकर आपकी जो एमए तक का Sociology है उसके बीच बीच का थोड़ा सा इसमें रहता है। ओके, थोड़ा सा नहीं है, खैर थोड़ा सा बोलने का है लेकिन काफ़ी सारा है। और नेगेटिव मार्किंग इसमें यहाँ तक अभी तक तो नहीं है फिलहाल। इसकी जो मिनिमम एलिजिबिलिटी है वो 21 इयर्स है, 21 साल के तो कम से कम आप होने ही चाहिए। ओके, और ये जो यूपी पीजीटी का जो एग्जामिनेशन है वो 17 से लेकर 18 अगस्त अभी 2021 में होने वाला है।
ठीक। Exam आपका कितने देर तक चलेगा? दो घंटे तक एग्जामिनेशन चलेगा। बात होती है कि सिलेबस आपको कहीं से डाउनलोड करना पड़ेगा या फिर यूट्यूब पे सर्च कर लो, कोई ना कोई तो सिलेबस के ऊपर वीडियो बनाया ही होगा। मेरे पास वक्त नहीं था इसलिए मैंने थोड़ा सिलेबस का वीडियो नहीं बनाया, लेकिन अगर आप बोलेंगे तो ज़रूर मैं सिलेबस से रिलेटेड भी वीडियो बना दूंगी, ठीक है। सिलेबस जैसे ही आप चेक करते हो तो आपको समझ में आएगा कि बहुत ईजी चीज़ें हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है जो कि आपको हार्ड लगेगा। आपको हार्ड तब लगने वाला है जब आप पहली बार प्रिपरेशन कर रहे हो। एंड ट्रस्ट मी, मैं आपको कोशिश करूंगी कि आपको इतना सा भी हार्ड ना लगे, ठीक है। चाहे आप अंग्रेजी मीडियम से हो चाहे आप हिंदी मीडियम से हो, आपको बिल्कुल भी चीज़ें हार्ड नहीं लगेंगी। सोर्स क्या होना चाहिए, कहाँ से हम लोग पढ़ना चालू करें, एमसीक्यूज कहाँ से सॉल्व करें। तो देखो, सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है एमसीक्यूज। अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के थोड़े से भी नेचर को समझते हैं तो आपको ये समझना होगा कि एमसीक्यू सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। आप जो किताब है उसका पहला पेज से लेकर आखिरी पेज तक पढ़ लीजिए, हजार किताब, ऐसे हजार किताब कोई नहीं पढ़ता है, लेकिन दस किताब भी पढ़ लें, पूरा का पूरा रट्टा मार दे उसको तो भी ठीक है, आप एमसीक्यू अगर सॉल्व नहीं करेंगे तो एग्जामिनेशन नहीं निकलता है। Competitive examination is all about MCQs. आप जितने एमसीक्यू सॉल्व करेंगे उतना ज़्यादा आपका सिलेक्शन होने का जो वो रहता है ना चांसेस, वो ज़्यादा हो जाते हैं। अब एमसीक्यूज कहाँ से करना है मैं आपको बिल्कुल बताऊंगी, लेकिन डेली दिन में आपको दो घंटा पढ़ने के लिए निकालना है मैक्स टू मैक्स, एंड एक घंटा कम से कम एमसीक्यूज के लिए निकालो, ओके। अब देखो सोर्स क्या है, जो मैं बीच में अटक गई थी मैं नहीं बताई आपको। सोर्स ये है कि आप मेरा जो चैनल है, ठीक है, यूट्यूब वाला, उसमें आप जैसे ही प्लेलिस्ट में जाओगे आपको 500 वीडियोस मिलेंगे Sociology से रिलेटेड। मैंने यूपीएससी वालों के लिए बनाया है, ठीक है, यूजीसी नेट वालों के लिए बनाया है, प्लस आप लोग जो UPPGT में है, प्लस जो इलेवन ट्वेल्थ के बच्चे हैं सबके लिए बनाए हैं। आपको कुछ ऐसा नहीं कि 500 के 500 वीडियोस देख रहे हैं, मतलब यही थोड़ी काम है यार कि बैठ के वीडियोस देखते रहें, है ना। तो एक अपना कॉपी पेन लो, क्योंकि बिना लिखे तो समझ में आएगा नहीं। उसमें अपना सिलेबस का पहला जो पॉइंट है वो डालो कि एग्जैक्टली क्या पढ़ना है, और उसके बाद जैसे ही आ जाएगा मेरा वीडियो उसको देख देख के नोट्स बना लो। मैंने दोनों मीडियम में बनाए हैं, अंग्रेजी में भी बनाया है, हिंदी मीडियम में भी बनाया है, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। नोट्स प्रॉपर कर करके बनाओ, सिलेबस पूरा इसी तरीके से तीस के तीस दिन में खत्म कर दो, ठीक। अब बात करते हैं एमसीक्यूज की कि एमसीक्यूज कहाँ से करें। बहुत सारे लोगों को एमसीक्यूज मिलता नहीं है, तो अगर आप लोग कंफर्टेबल हो तो कोई किताब खरीद लो एमसीक्यू का, Sociology का। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि यार ये एमसीक्यू की किताबें कहाँ से मिलेंगी, तो आप मेरा ऐप डाउनलोड कर सकते हो। मेरे ऐप का नाम है BasicallyFelicia, ये देखो, ठीक है, ये रहा BasicallyFelicia. आपको बहुत हो सकता है मेरी आवाज़ थोड़ी गूंज रही होगी क्योंकि मेरे पूरे घर वाले इतना चिल्ला रहे हैं चारों ओर से, तो मुझे एक कमरे में आकर के बनाना पड़ रहा है वीडियो, तो मेरी आवाज़ थोड़ी कांप भी रही होगी क्योंकि मैं खड़े होकर वीडियो बना रही हूँ। चलो नेवरदलेस ये सब तो होता रहता है। बात कुछ ऐसा है कि इस ऐप को आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लोगे, ठीक है। ये रहा स्पेलिंग, BasicallyFelicia, ठीक है। जैसे ही डाउनलोड करोगे तो आप लोग को स्टोर सेक्शन मिलेगा, S T O R E, one second लिख देती हूँ भैया, कंफ्यूज हो जाओगे। स्टोर, ठीक है। जैसे ही उसमें क्लिक करोगे उसमें आपको एमसीक्यू का सेक्शन मिलेगा। उसमें एक है, आपको परचेस करना पड़ेगा, वो तीन सौ रुपये का है, ज़्यादा का नहीं है, ज़्यादा का रखे नहीं, थोड़ा सा क्योंकि कम का रखना चाहिए। यस, तो तीन सौ रुपये का एमसीक्यू का सीरीज़ है, उसमें तीन सौ क्वेश्चन है, ठीक। आपको कुछ डिस्काउंट वगैरह उसमें चेक कर लेना, मिल जाएगा, क्योंकि काफ़ी अच्छा है वो एमसीक्यू, जितने भी लोगों ने खरीदा है उनको काफ़ी फ़ायदा हुआ। तो अगर जिस दिन आप ये तीन सौ क्वेश्चन जैसे ही सॉल्व कर लोगे, आपको एक ना अचीवमेंट लगेगा कि यार हमसे इतना तो हो रहा है। ओके, तो पहले कम से कम इतना करना चालू करो, जब तीन सौ एमसीक्यू सॉल्व कर लोगे उसके बाद नया टारगेट बनाना कि हाँ पाँच सौ करना है, एक हज़ार करना है, ऐसा वैसा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग पूरा का पूरा जो तैयारी है वो फ्री में कर सकते हो, बस आपको एमसीक्यू के पैसे देने पड़ रहे हैं। और यार बात यह है कि पैसा आप वेस्ट नहीं कर रहे हो। बहुत सारे लोगों को क्या लगता है ना कि अगर इस इतना खरीदने के बाद अगर हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ तो हमारे तो तीन सौ रुपये भी चले गए। यार आप लोग अगर इन्वेस्ट नहीं करोगे, कभी भी पढ़ाई में ना वेस्ट नहीं होता है, इन्वेस्ट होता है। इतना करने के बाद आप काफ़ी कुछ सीख रहे हो नया। तो इट्स ऑल अबाउट कि आप कितने अच्छे से चीज़ों को करते हो। और जो पूरी तैयारी लोग इतने इतने महंगे कोर्स में कराते हैं, आपको वो सब चीज़ फ्री में मिल रहा है, और वो भी मेरे यूट्यूब के प्लेलिस्ट में। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप लोग उस चीज़ को कैसे करते हो। आपको पूरे दिन में सिर्फ अपने तीन से चार घंटे निकालने हैं और ट्रस्ट मी आपका एग्जामिनेशन बहुत अच्छा जाने वाला है अगर आप लोग ऐसा करते हो तो। ओके, और बाकी मैं डेली अनअकैडमी पे फ्री पे तो कराती हूँ डेली फिफ्टी क्वेश्चंस, तो अगर आपको वहाँ पर आके भी करना है शाम को चार से पाँच तो आप वहाँ पर भी आइए, ठीक है। So thank you so much. मैं आपको लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहाँ से आप लोग मेरा ऐप डाउनलोड कर लोगे और वहाँ पर से कोर्स भी खरीद सकते हो। ओके, तो थैंक यू सो मच। मेरे हिसाब से आपको सब चीज़ समझ में आ गया, कितने नंबर के क्वेश्चन आएंगे, एलिजिबिलिटी क्या है, कोर्स क्या है, सिलेबस डाउनलोड कर लेना, ओके, कहाँ से पढ़ना है, बस। थैंक यू सो मच. जल्द से जल्द स्टार्ट करो यार, बात है स्टार्ट करने की। कितने सारे लोग हैं तो सर सोचते रह जाते हैं। इंपॉर्टेंट वो लोग होते हैं जो कि चीज़ों को एग्जीक्यूट करते हैं। याद रखना, dreams without action always remains dream. अगर आप सिर्फ सोच रहे हो, सोच रहे हो, सोच रहे हो तो उससे कुछ नहीं होता। इंपॉर्टेंट है कि कितना आप करते हो। तो अभी से स्टार्ट करो करना और सोचना को थोड़ा कम करो यार। Okay, thank you so much. Like, share and subscribe. Bye everybody.